Hello everyone, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ anjeer को भिगोकर अगर आप खाते हैं तो उसके क्या-क्या फ़ायदे आपको हो सकते हैं, क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, anjeer ki Tasir कैसी होती है, anjeer को कब नहीं खाना चाहिए और anjeer खाने से कौन-कौन सी बीमारी ठीक होती है, anjeer में कौन से विटामिन पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। सबसे पहले बात करेंगे anjeer में कौन सा विटामिन मिलता है। इसमें कैल्शियम तथा विटामिन ए, विटामिन बी काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। anjeer के सेवन से कब्जियत दूर होती है, यह हड्डियों को मजबूत करता है। अध्ययन के अनुसार anjeer में बोरान नामक एक सूक्ष्म पोषक तत्व मौजूद होता है जो कैल्शियम को सोखने तथा इसे हड्डियों तक पहुंचाने में मदद करता है। अब बात कर लेते हैं क्या anjeer भिगोकर खाने चाहिए। anjeer को रात भर भिगोकर खाना बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। anjeer में पोषक तत्वों का खजाना होता है जो सेहत को लाभकारी फ़ायदे दे सकता है। भीगे anjeer खाने के चमत्कारी फ़ायदों के बारे में आप जानकर हैरान हो जाएंगे। रोज़ आपको एक या दो भीगे anjeer खाने से प्रजनन क्षमता में सुधार होता है। अब बात कर लेते हैं भीगे हुए anjeer खाने के फ़ायदों के बारे में। आवश्यक खनिजों से भरपूर होती है, स्वस्थ पाचन को बढ़ावा देती है, रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करती है, रक्तचाप को नियंत्रित करती है, वज़न घटाने में मददगार है, त्वचा के लिए बेहद फ़ायदेमंद होती है। और अगर आपके बालों की कोई प्रॉब्लम है तो आपके बालों के लिए भी बेहद फ़ायदेमंद मानी जाती है anjeer. बात कर लेते हैं anjeer ki Tasir क्या होती है। anjeer ki Tasir गर्म होती है, इसीलिए गर्मियों में इसको भिगोकर ही खाना चाहिए। अब बात कर लेते हैं anjeer पानी में भिगोकर खाने से क्या होता है। भीगे anjeer को फाइबर का पावर हाउस माना जाता है। यह डाइजेशन को ठीक करता है। इसे खाने से भूख से राहत मिलती है, दोबारा जल्दी भूख नहीं लगती है और वेट लॉस में हेल्प मिलती है। anjeer में अत्यधिक मात्रा में फाइबर पाया जाता है। यह नेचुरल औषधि की तरह काम करता है। अब बात कर लेते हैं anjeer सुबह खाली पेट खाने से क्या होता है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के चलते anjeer सेल्स को डैमेज करने वाले फ्री रेडिकल्स को दूर रखते हैं और ऑक्सीडेशन को मैनेज करती है। इन्हें सुबह खाली पेट खाना बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। साथ ही इन्हें मिड मॉर्निंग स्नैक्स और इवनिंग स्नैक्स के रूप में भी खाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं महिलाओं को anjeer कैसे खाना चाहिए। इसका उपयोग बहुत से स्थानों पर खाने में मिठाई या खाने के बाद डेजर्ट के रूप में किया जाता है, लेकिन anjeer खाने का सबसे अच्छा तरीका यह होता है कि इसे खाली पेट खाया जाए। यह न केवल शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है बल्कि इससे मानसिक रूप से लाभ मिलता है। अब बात कर लेते हैं क्या anjeer फैटी लीवर के लिए अच्छा होता है।
इसमें हमारे लीवर को हेल्दी रखने के साथ साथ ग्लूकोज को कम करने वाले तत्व होते हैं। अगर रोज़ाना एक से दो anjeer को अपने ब्रेकफास्ट में ऐड करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप मो, मोटापा कम करना चाहते हैं तो आपको रात में दो anjeer पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट खाएं। अब बात कर लेते हैं anjeer में कितनी ताकत होती है। anjeer में पोटेशियम काफ़ी होता है जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है। Anjeer calcium, potassium, phosphorus, manganese, copper और मैग्नीशियम जैसे मिनरल्स का अच्छा सोर्स है। anjeer में कार्बोहाइड्रेट होता है जो शरीर को एनर्जी देता है। स्टेमिना बढ़ाने के लिए anjeer का सेवन फ़ायदेमंद होता है। अब बात कर लेते हैं क्या anjeer से हीमोग्लोबिन बढ़ता है। anjeer के नियमित सेवन से ब्लड में हीमोग्लोबिन के लेवल में बढ़त होती है। अब बात कर लेते हैं महिलाओं के लिए anjeer खाने के फ़ायदों के बारे में। पीरियड्स के दौरान लाभदायक anjeer में पाए जाने वाले खनिज और विटामिन शरीर को पीरियड्स के दौरान ऊर्जा प्रदान करते हैं। स्तन कैंसर से लड़ाई में मददगार है। वज़न घटाने में बहुत ही हेल्पफुल मानी जाती है anjeer. त्वचा के लिए बेहद फ़ायदेमंद होती है, हमारे हेल्थ के लिए बेहद फ़ायदेमंद मानी जाती है anjeer. सांस की समस्याओं से राहत में anjeer बेहद फ़ायदेमंद मानी जाती है। सिर दर्द से राहत दिलाती है, कैंसर से बचाव करती है। बात कर लेते हैं क्या हम पीरियड्स के दौरान anjeer खा सकते हैं। पीरियड्स के दौरान अनियमित ब्लड फ्लो को सही करने के लिए anjeer का सेवन करने की सलाह दी जाती है। anjeer महिलाओं में पीसीओडी की परेशानी को दूर करने में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अब बात कर लेते हैं anjeer खाने से कौन सी बीमारी ठीक होती है। anjeer वज़न कम करने, पाचन बेहतर करने, कब्ज़ से राहत और ब्लड शुगर कंट्रोल करने के साथ साथ ही कई बीमारियों का रामबाण इलाज है। इसके अलावा ये शरीर को ढेरों फ़ायदे पहुंचाती है। अब बात कर लेते हैं एक दिन में कितने anjeer खाएं। एक दिन में दो से तीन anjeer ही खाना चाहिए। anjeer को माइग्रेन से पीड़ित होने या पेट दर्द या फिर पथरी और लीवर की समस्या होने पर खाने से परहेज करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं anjeer को कब नहीं खाना चाहिए। anjeer का सेवन पेट दर्द होने की समस्या पर नहीं खाना चाहिए। anjeer पेट दर्द की समस्या के साथ लूज मोशन और अपच की समस्या होने पर भी नहीं खाना चाहिए। यदि आप रक्त को पतला करने वाली दवाएं ले रहे हैं तो anjeer का सेवन करने में सावधानी बरतें, क्योंकि इसमें विटामिन के प्रचुर मात्रा में होता है जो आपके नुस्खे में हस्तक्षेप कर सकता है। तो जान लें कि anjeer के पेड़ प्राकृतिक रूप से लैक्टेस का उत्पादन करते हैं और इसलिए आपको उनके फलों के बारे में सतर्क रहना चाहिए। अगर आप anjeer का अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो आपको उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि कैल्शियम की कमी, पेट फूलने लगता है, किडनी को कर सकता है डैमेज, ब्लीडिंग की समस्या हो सकती है आपको, लीवर और आंतों को भी नुकसान पहुंचा सकता है। तो गर्मियों के मौसम में आपको anjeer को हमेशा भिगोकर ही खाएं। anjeer को सिर्फ एक या दो ही आपको लेना चाहिए और सुबह खाली पेट अगर आप इसको लेते हैं तो ये आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। तो I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अपनी फ्रेंड्स और फैमिलीज़ में। और अगर आपने अभी तक unique TADKA को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.